सिंपल और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए बने रहें मेरे चैनल AflatoonZaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मटन ग्रिल की रेसिपी। ये Bakra Eid में स्पेशली बनती है सबके यहाँ अमूमन, बट आज मेरे बच्चों की फरमाइश पर मैं बना रही थी तो मुझे लगा कि रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए। तो आप इस तरीके से बनाकर देखें एक बार। ये बहुत ही इजी और माउथ वाटरिंग रेसिपी है, देखकर ही बहुत टेम्पटिंग लगती है। तो इसे मेरी तरीके से इस बार ज़रूर बनाएं। बिस्मिल्लाह करते हैं। मटन मैंने डेढ़ सौ ग्राम लिया है। ये सीने वाले पीसेस हैं, रिब्स जिसे कहते हैं। आप बुचर को बोलेंगे तो वो काट कर देगा आपको इस तरीके से। अब इसमें हम एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट और एक टेबलस्पून अदरक का पेस्ट मिलाएंगे। बहुत ही कम मसालों में, बहुत ही इजी तरीके से मैं बता रही हूँ आपको। एक प्याज या दो मीडियम साइज़ के प्याज को काट कर आप डाल दें। अब गरम मसालों में तीन से चार दालचीनी ले लें, सात आठ छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, थोड़े से लौंग, कुछ काली मिर्च और एक फूल जावित्री, दो सूखी लाल मिर्च और दो तेज़पात। रेड चिली पाउडर ले लेंगे हम वन एंड हाफ टी स्पून और काली मिर्च का पाउडर एक टीस्पून। नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये थोड़ा सा शाही ज़ीरा है, हाफ टी स्पून इसे ऐड कर दीजिए, ना हो तो आप नॉर्मल ज़ीरा भी ऐड कर सकते हैं। अब मस्टर्ड ऑयल दो टेबल स्पून ऐड करेंगे हम। मस्टर्ड ऑयल से फ्लेवर ज़्यादा अच्छा होता है इसलिए मैं ये यूज़ करती हूँ, अदरवाइज़ आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम फ्लेम ऑन करेंगे। हाई फ्लेम पर थोड़ी देर पकने देंगे और फिर कवर करके इसे आराम से छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पर। थोड़ी देर के बाद ओपन करके फिर चेक कर लेंगे। देखिए मटन का कलर भी चेंज हो गया है, मसाले भी गल रहे हैं। अच्छे से फिर मिक्स कर लेंगे। और फिर कवर करके आराम से इसे पकने देंगे। लो फ्लेम पर आप इसे पकाएं। आप चाहें तो प्रेशर कुकर भी यूज़ कर सकते हैं, बट इस तरीके से ज़्यादा अच्छा टेस्ट होता है। ये धीरे धीरे आराम से half an hour to forty five minutes में आपके मटन पे डिपेंड करता है कैसा है, उस हिसाब से वो गल जाता है। बीच बीच में चेक कर लें आप खोलकर और मिक्स कर लें। ये ऑलमोस्ट रेडी है। ये बहुत ही आसान है, इसमें कुछ भी नहीं करना होता है। उसके बाद जब ये गल जाए तो हम इसे शैलो फ्राई कर लेंगे, बहुत ही कम ऑयल में, क्योंकि ऑलरेडी ऑयल होता है इसमें। बहुत ही कम ऑयल में इसे बस अलट पलट कर दो मिनट के लिए हम शैलो फ्राई कर लेंगे।
गोल्डन मार्क्स आ जाए तब तक फ्राई कर लेंगे हम इसे। बहुत ही सिंपल वे में टेस्टी और डिलीशियस सी मटन ग्रिल बनकर तैयार है। तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो ग्रिल हमारा रेडी है। आप इसे प्लेट में निकाल लें और फिर इसे डिश आउट कर लें। इस तरीके से मैंने खीरे और प्याज के लच्छों के साथ इसे सर्व किया है। आप अपनी पसंद की चटनी के साथ किसी भी सैलड के साथ सर्व कर सकते हैं इसे। पीसेस निकालने के बाद जो मसाला बच जाता है, आप उसमें आटा डाल दें और थोड़ी प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ती डालकर उसका डो बना लें और उसकी रोटी बनाकर खाएं। साथ में बहुत ही टेस्टी होती है। होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को हिट कर दें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanx for Watching.